तो भाई देख सकते हो हिंदी का पेपर था 2023 यूपी बोर्ड क्लास ट्वेल्थ का, ठीक है। इसका संकेतांक कितना है? 301 जेड एफ, कितना है? जेड एफ है, ठीक है, देख लेना। 301 जेड एफ संकेतांक है, पूर्णांक 100 नंबर का है और 3 घंटे 15 मिनट का टाइम आपको दिया गया था, ठीक है। तो पूरा पेपर बहुत ही आसान था, देख सकते हो कितनी रचनाएं पूछी गई, तीन रचनाओं को भी सॉल्व करेंगे और पेपर भी देख सकते हो, ठीक है। तो भाई प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना। तो देखो पहला है आपका शेखर एक जीवनी कृति के रचनाकार है। शेखर एक जीवनी किसने लिखी? अज्ञेय जी ने लिखी, आपको पता है, हीरानंद सच्चिदानंद वात्स्यायन अज्ञेय ने लिखी। एक नंबर का क्वेश्चन था, आसान था एकदम, ठीक है। अगला देखो अथातो घुमक्कड़ जिज्ञासा के लेखक है। अथातो घुमक्कड़ जिज्ञासा किसने लिखी? राहुल सांकृत्यायन ने, ठीक है, पढ़ रखा हो गया आपने, राहुल सांकृत्यायन ने लिखी, एक नंबर का था, ठीक है। अगला देखो आखिरी चट्टान के लेखक है। आखिरी चट्टान किसने लिखी भैया? मोहन राकेश ने। मोहन राकेश ने आपका आखिरी चट्टान को लिखा है, एक नंबर का, ठीक है। अगला क्वेश्चन खड़ी बोली गद्य की प्रथम रचना, तो ये तो आपको याद ही होगा, मेन था क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, गोरा बादल की कथा। गोरा बादल की कथा आपकी कौन सी है? खड़ी बोली गद्य की प्रथम रचना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे जरूर रट लेना, ठीक है। अगला देख सकते हो आपका है राजा भोज का सपना के लेखक हैं। राजा भोज का सपना किसने लिखा है? इंपॉर्टेंट है भाई, पूछा जाता है ये वाला क्वेश्चन। किसने लिखा? राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, ठीक है, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद ने लिखा है इसे। तो ये पांच नंबर के क्वेश्चन आपके पांचों थे, ठीक है, देख सकते हो। अब दूसरा नंबर क्वेश्चन आपका पद्य साहित्य पे है, मतलब इसमें कवियों का है कि प्रिय प्रवास को किसने लिखा है। प्रिय प्रवास कह रहा है किस भाषा में लिखा गया, तो प्रिय प्रया-, प्रिय प्रवास जो है हमारा खड़ी बोली में लिखा गया है, ठीक है। अगला एक भारतीय आत्मा कहे जाते हैं, एक भारतीय आत्मा किसको कहा जाता है ये बताता है, तो माखनलाल चतुर्वेदी जी को आपका एक भारतीय आत्मा कहा जाता है, ठीक है। अगला देखो प्रगतिवाद के प्रमुख कवि हैं, तो प्रगतिवाद के भैया प्रगतिवाद के जो कवि हैं वो है नागार्जुन, ठीक है, नागार्जुन जो है प्रगतिवाद के प्रमुख कवि इन चारों में से, ठीक है। अगला देखो छायावादी की प्रमुख क्र-, प्रवृत्ति है, छायावाद की प्रमुख प्रवृत्ति क्या है? है आपकी वर्तमान राजनीति का वर्णन। तो छायावाद की प्रमुख प्रवृत्ति आपका वर्तमान राजनीति का वर्णन है, ठीक है। तो ये बात हो गई, इसका आंसर वर्तमान राजनीति का वर्णन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो आपसे कह रहा है, ये वाला हो गया आपका। अगला कह रहा है सुमित्रा नंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना पर प्राप्त हुआ है? तो आपका सुमित्रा नंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना पर प्राप्त हुआ है? तो वो है आपकी चिदम्बरा। चिदम्बरा पर इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, चिदम्बरा पर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट था, देख सकते हो। पांच ही आपके पद्य साहित्य के क्वेश्चन होते हैं, पांच उधर गद्य के, तो दस नंबर आपको इससे मिलते हैं, ठीक है, दस मार्क्स के होते हैं। तो आपके जितना पहला और दूसरा नंबर के क्वेश्चन, ठीक है। तो ये देख सकते हो आसानी से आप इनको कर लोगे, ठीक है। अब अगला तीसरा नंबर क्वेश्चन जो होता है वो कौन सा होता है? संदर्भ व्याख्या वाला, ठीक है। इस पे गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देने दस नंबर का क्वेश्चन है भैया। इस पे दो गद्य आपको दिए जाते हैं, देखो एक गद्य पैराग्राफ ये है और एक आपको नीचे दिया गया अगले पेज पे अथवा वाला, ठीक है। तो इनमें से आपको केवल एक ही करना था, देख सकते हो अथवा पे आपको यहाँ दिया गया है, ठीक है। ये आपके पांच प्रश्न सॉल्व करने थे, दो दो नंबर के थे, और अथवा यहाँ पे नीचे दिया गया है और आपको इसके दस नंबर मिलने वाले थे, ठीक है। कितने नंबर भैया मिलेंगे? दस नंबर मिलेंगे, ठीक है। चाहे ऊपर वाला कर लो चाहे नीचे वाला, पांच क्वेश्चन के आंसर देने। देखो यहाँ पे भी पांच क्वेश्चन आपको दिए गए, चाहे जो कर सकते हो, ठीक है।
तो आसानी से कर सकते हो यार, ठीक है। आप देखो अगला क्वेश्चन आपका था चौथा, इस पे क्या होता है, इस पे पद्य पद्य का आपका पैराग्राफ आता है, ठीक है, दस नंबर का होता है आपका। देखो ये भी, इस पे भी दस नंबर मिलेंगे। इन पांचों क्वेश्चन के आंसर देने, या बीच में फिर अथवा लगा है, अगले पेज पे देखो अथवा का उधर वाला है, ठीक है, तो उस पर आपका देख सकते हो ये, ठीक है। तो चाहे आप ये वाला कर लो पद्य का पैराग्राफ, चाहे उधर वाला कर सकते हो। पांच क्वेश्चन के आंसर दो भैया, दस नंबर ले जाओ, ठीक है। तो दस नंबर का था, अथवा लगा था, चाहे ऊपर वाला कर सकते हो या नीचे वाला, ठीक है, आसानी से कर सकते हो, ठीक है। तो ये था आपका चौथा नंबर क्वेश्चन, तो ये पद्य साहित्य का था, ठीक है। अब अगला पांचवा कह रहा निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए उनकी रचनाओं का उल्लेख कीजिए। अधिकतम शब्द सीमा अस्सी शब्द है, ठीक है, अस्सी शब्द की सीमा है आपकी अधिकतम, मतलब अस्सी शब्दों में लिख सकते हो। इन तीनों लोग लेखक में आप किसी का भी लिख सकते हो, पाँच नंबर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो जीवन परिचय लिखना है, किसी भी लेखक का लिख सकते हो। अगला देखो पाँच का खा नंबर, निम्नलिखित में से देखो इसका आपको लेखक का नीचे कवियों का भी दिया गया है। देखो किसी एक कवि का जीवन परिचय देते हुए उनकी विशेषताओं को लिखिए, ठीक है। तो इस पे भी आपको पाँच नंबर मिलेंगे। इन तीनों में से किसी भी कवि का आप जीवन परिचय लिख सकते हो। तो पाँच नंबर ये मिले, पाँच नंबर ये मिले, ठीक है, दस नंबर आपको ये मिल गए, ठीक है, आसानी से। छठवां देखो आपका कहा गया बहादुर कहानी, भाई ये तो पूछी जाती है, तो आपको पता है बहादुर कहानी के प्रमुख पात्र का चित्रण लिखिए, ठीक है, बहादुर ही तो है प्रमुख पात्र इसका। या आप कह सकते हो कहानी तत्वों के आधार पर कर्मनाशा की हार अथवा पंचलाइट कहानी लिख सकते हो, ठीक है, अथवा लगा बीच में पाँच नंबर का है, ठीक है, चाहे ऊपर वाला बहादुर कर लो चाहे पंचलाइट कर लो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो आपका खंड काव्य पूछा गया है, यहाँ पे खंड काव्य के बारे में दिया गया है। आपको जो पढ़ाया गया रश्मिरथी खंड काव्य, श्रवण कुमार, आलोक व्रत, मुक्ति यज्ञ, मतलब जो आपके कॉलेज पे पढ़ाया गया वो आप कर सकते हो, ठीक है। रश्मिरथी पढ़ाया गया तो रश्मिरथी कर लो, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन आठवें का का, इस पे आपको संस्कृत में अनुवाद लिखना है, सात नंबर मिलेंगे। इस संस्कृत का संदर्भ लिखना है, अनुवाद लिख दो, सात नंबर ले जाओ, ठीक है। तो आसान था, इसका आप पूरा अनुवाद कर सकते हो। और देख सकते हो नीचे आपका यहाँ पे अथवा भी लगा हुआ है, ठीक है, सात नंबर का है, यहाँ पे अथवा लगा है, चाहे इसका अनुवाद कर लो, चाहे अगले पेज पे जो आपका दूसरा अनुवाद दिया गया इसका कर सकते हो, ठीक है। तो इन दोनों में से किसी एक का करना है आपको, बीच में अथवा लगा था, ठीक है। तो ये आपका हो गया सात नंबर मिल गया इस पे, ठीक है। अगला देखो आपका है, ये आपका श्लोक दिया गया है, एक श्लोक आपका ऊपर है काव्य शास्त्र विनोदेन वाला और नीचे है परोक्षो कार्य हंताराम, ठीक है। तो इसमें भी सात नंबर मिलेंगे, चाहे ऊपर वाला कर लेना चाहे नीचे वाला कर लेना, आसानी से कर सकते हो, ठीक है। सात नंबर मिलेंगे, संदर्भ लिखना है और इसका अनुवाद कर देना है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखो नौ नंबर कह रहा है निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में दीजिए। आपको संस्कृत में इसके उत्तर देने हैं। संस्कृत साहित्य से का विशेषता अस्ति, ठीक है भैया, दो दो नंबर के क्वेश्चन, दो क्वेश्चन कर दो, चार नंबर मिल जाएंगे, ठीक है।
अब अगला क्वेश्चन दस का का नंबर तो आपको ये तो कंफर्म ही रहता है, आपके रस आएंगे, छंद आएंगे और अलंकार आएंगे। तो वीर रस अथवा रौद्र रस, श्लेष अथवा अतिशयोक्ति, सोरठा अथवा हरिगीत का छंद की परिभाषा सहित उदाहरण लिखिए। दो दो नंबर के तीनों, दो दो चार दो छः नंबर फिक्स, ठीक है। आप देखो ग्यारह नंबर पे कह रहा है निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिख डालो, निबंध लिखिए, ठीक है। पांचों में से आपको किसी एक पर निबंध लिखना है, नौ नंबर आपके मिलेंगे, ठीक है। इस पे नौ नंबर मिल गए, ठीक है। तो हिंदी का पेपर एकदम आसान था, देख सकते हो ये आपका पूरा था, ठीक है। नौ नंबर आपको इस पे मिलेंगे, ठीक है। तो भाई देख सकते हो ये था आपका पेपर, एकदम आसान आया था, ठीक है। देख सकते हो आप लोग खुद, 301 जेड एफ इसका संकेतांक था 2023 का पेपर। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक जरूर कर देना। Okay, thanks for watching.